Guys, welcome to my channel ABROCKZZ Team. Australian league का मैच हो रहा है Newcastle Jets versus Western Sydney Wanderers के बीच। तो बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। चलते हैं आगे, बात करें अगर हम इस मैच की तो न्यू कैसल जेट्स और सिडनी वॉन्डर्स की लाइनअप्स भी आ चुकी हैं। तो बात करें गोल कीपर की, देन यहाँ पे मैं लूँगा डी मार्कस को, देन डैनियल मार्कस जो कि नॉर्मल खेलता है। सोलह फेब के फर्स्ट मैच में इसकी वापसी हुई थी, वापसी मतलब खेलना इसने शुरू किया था एज अ फर्स्ट, मतलब इस इस सीज़न का स्टार्ट लिया था। खेलता तो काफ़ी पहले समय से आ रहा है, लेकिन सीज़न का स्टार्ट इसको सोलह फेब को मिला मेलबर्न विक्ट्री के खिलाफ। ऐलान आगे से बात करें यहाँ पे J L C, Jordan Elsey को एज अ मेन प्लेयर ले रहा हूँ क्योंकि यार बहुत ज़रूरी है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो बंदा दो बार से फ्लॉप हो रहा है, हाँ अगर हो भी रहा है तो गाइस वो बात भी चलो मैं मानता हूँ हाँ कि हो रहा है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा मेन है क्योंकि अगर मैं न्यू कैसल जेट्स को भी फेवर करता हूँ या सिडनी वॉन्डर्स को भी, तो भी मेरी टीम में जे एल सी एक ऐसी मस्ट पिक है जो कि मैं अपनी टीम में इस प्लेयर को लेके रखूँगा। एंड आगे से बात करें एम जर्मन की, मैथ्यू जुर्मन को ले रहा हूँ, मैथ्यू जुर्मन एंड आगे से आ गया जे हॉफमैन। आप देख सकते हैं तीनों जो मेरे डिफेंडर्स हैं वो न्यू कैसल के हैं। न्यू कैसल जेट्स टीम को ही मैं little bit of sixty to seventy percent favour कर रहा हूँ। और एक प्लेयर जो है दूसरी टीम का वो है जॉन कॉट्रोम्बिस। जॉन कॉट्रोम्बिस का पुराना रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, इसलिए मैंने कॉट्रोम्बिस की वेट कर रहा था कि कब ये इंजरी से रिकवर हो और हम मैं इसको अपनी टीम में लूँ, और आज इसकी रिकवर हो गई है। आप देख सकते हैं ये पाँच फेब का जब मैच खेल रहा था उस मैच में इसको हाफ टाइम में जाना पड़ गया था ड्यू टू इंजरी। उसके बाद ये बंदा आज खेलने आया है पंद्रह से बीस दिन के गैप में, तो मेरे को लगता है कि ये ग्रेट कमबैक हो सकता है इसके लिए। एंड जेम्स थ्रोसोई की बात करूँ, जेम्स थ्रोसोई अपने इंटरनेशनल लीग ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सबसे बढ़िया खेलता है, लेकिन देखा जाए तो James national team domestic league में नहीं खेलता। जैसे अब ऑस्ट्रेलियन लीग है चाहे तो चल भी सकता है, लेकिन सिडनी वॉन्डर्स की तरफ सिडनी वॉन्डर्स की तरफ से उतना अच्छा नहीं खेल रहा। एंड डी आगे से बात करें डी प्रेटोरस की, मेरे को क्या पता था कि इसको पेनल्टी टेकर घोषित कर देंगे ये लोग, और मैंने इसको कई बार सेकेंडरी पेनल्टीज़ लेते भी देखा, तो ये चीज़ मेरे को समझ में नहीं आई कि इसके अंदर सेकेंडरी पेनल्टी वाली क्या बात थी, पर इन्होंने रखा है तो कुछ सोच के रखा होगा। एंड डी पेना की बात करें, डी पेना को लोग वाइस कैप्टन ट्राई करेंगे, पक्का करेंगे, लेकिन मैं नहीं, मैं just only as an main player team में ले रहा हूँ। एंड आगे से बात करें थुगरेटे की, देन थुगरेटे या एस उगरकोविक में से आप एक ले सकते हैं, बट मैं आपको राय दूंगा कि अगर आप उगरकोविक लेंगे तो आपकी टीम सिंगल साइड फेवर हो जाएगी, इसलिए मैं नहीं चाहता, इसलिए मैं थुरगटे को ले रहा हूँ। एंड आगे से बात करें बी माइक की, बी माइक ओए होए, तो मतलब शुरू से मैं इस प्लेयर का फ़ैन हूँ। बेका माइक जब फील्ड में होता है तो सामने वाली टीम तो एक बार डरी सी होती है कि क्या करेगा, मतलब इतना ज़बरदस्त इसका पेनल्टी रेशियो से लेके स्ट्राइकिंग गोल रेशियो हर बन हर चीज़ टॉप पे है। एंड आगे से बात करें ओगावा की, ओगावा आपको पता है इस बार ऐड हुआ था, देन ओगावा को एज अ ट्रायल ले रहा हूँ, क्योंकि इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि टी हैमर्ड नहीं खेल रहा, और हैमर्ड के ना खेलने से इसको आज एक चांस मिल रहा है, और अगर ये एक गोल भी कर देता है तो मैं बहुत खुश होऊंगा। एंड आगे से बात करें कैप्टन की, कैप्टन है बी माइक, वाइस कैप्टन है जेम्स तिरसोई। ये रही मेरी टीम, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।